सेक्स करते समय पुरुष इतने उतावले हो जाते हैं कि वो तुरंत ही सेक्स करने लगते हैं। माना जाता है कि सेक्स से पहले अगर आप अपने पार्टनर को करीब 30 सेकंड के लिए अपनी बाहों में लेते हैं तो इससे उनके अंदर ऑक्सीटोसिन हार्मोन निकलना शुरू हो जाता है। यह आपके संबंधों को मजबूत करने के लिए बेहद जरूरी है। कीगल एक्सरसाइज आपके मूत्राशय से संबंधित समस्याएं ठीक करने के साथ साथ पीठ के निचले हिस्से को भी मजबूती प्रदान करती है। यह एक्सरसाइज महिलाओं को सेक्स के दौरान ऑर्गेजम के स्तर पर आसानी से पहुंचने के साथ पुरुषों में भी शीघ्र पतन की समस्या को ठीक करने में मदद करता है। सेक्सुअल स्टेमिना को बढ़ाने के लिए आप एक्सरसाइज में मेढक पोज को करने की आदत बना लें। इससे आपके कमर के निचले हिस्सों में सक्रियता आती है। यह व्यायाम आपको तनाव से भी दूर रखने का काम करता है। कार्डियो एक्सरसाइज जैसे साइकिलिंग व तेजी से चलने वाली क्रिया आपके दिल की गति को तेज करने वाली एक्सरसाइज है, जो आपके हृदय को सही तरीके से काम करने में मदद करता है। यह एक्सरसाइज महिला व पुरुष दोनों के सेक्सुअल स्टेमिना को बढ़ाते हैं। कई शोध में इस बात का पता चला है कि जो लोग नियमित रूप से स्लिगिंग यानी तैराकी करते हैं, उनकी सेक्सुअल जिंदगी में यौन संबंधी परेशानियां कम आती है। साठ वर्ष से अधिक आयु होने पर भी तैराकी करने वालों का सेक्सुअल स्टेमिना किसी युवा तरह ही बना रहता है। आड़ू में विटामिन सी होता है, जिससे स्पर्म काउंट बेहतर होते हैं और यह महिलाओं के मां बनने में भी सहायक होता है। अगर महिला में सेक्स के प्रति इच्छा कम हो रही हो तो आड़ू के सेवन से कामेच्छा बढ़ती है और उनकी सेक्स की क्षमता में भी इजाफा होता है। अखरोट में बहुत से पोषक तत्व होते हैं, जिनमें जिंक सबसे महत्वपूर्ण है। यह महिलाओं के लिए काफ़ी उपयोगी होता है क्योंकि इसकी वजह से महिलाएं सेक्स के लिए जल्दी उत्तेजित होती है और उन्हें सेक्स करने का मन करता है। सिर्फ यही नहीं, इसके सेवन से पुरुषों के स्पर्म की क्वालिटी भी बेहतर होती है। करीब आधी से ज़्यादा महिलाओं को पीरियड्स के दौरान सिरदर्द की समस्या होती है। वैसे तो पीरियड्स में होने वाले माइग्रेन के दौरान महिलाएं सेक्स करने से परहेज करती हैं, लेकिन जो महिलाएं पीरियड्स में सेक्स करती हैं, उनका सिरदर्द इससे काफ़ी हद तक ठीक हो जाता है। सेक्स करने से पीरियड्स की समय सीमा कम हो जाती है। ऑर्गेजम के दौरान मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है, जिससे गर्भाशय तेजी से बढ़ने लगता है। यही कारण है कि सेक्स के दौरान पीरियड्स की समय सीमा कम हो सकती है। आम दिनों में सेक्स करने से गर्भ ठहरने की संभावना बनी रहती है, लेकिन पीरियड्स में सेक्स से गर्भधारण की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। पीरियड्स के दौरान बहुत सी महिलाओं को तेज दर्द होता है। ऐसे में सेक्स करने से इस दर्द में राहत मिलती है। पीरियड में सेक्स करने से शरीर में ऑक्सीटोसिन, डोपामाइन हार्मोन्स और एंडोर्फिन्स का स्तर बढ़ जाता है। यह पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द को कम करते हैं।